तो दोस्तों जैसा कि आप भी जानते हैं कि भाई आपके अगर वार्बसब पर ठीकी ना इस्टोरेज प्रोब्लम को लेकर बहुत ज़्यादा दिखता रही है आपके बार-बार इस्टोरेज प्रोबलम हो रही है तो ऐसे में आप अपनी जो वाटसप की इस्टोरेज प्रोब्लम है उसे कैसे सॉल्व करेंगे 2021 में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने वाटसप की जो इस्टोरेज प्रोब्लम है उसे कैसे सॉल्व करेंगे दो तरीके बताऊंगा जिसके ज़रे आप अपने जो storage problem है उसे solve कर पाएंगे WhatsApp की ठीके ना तो आपका कोई फालतुगा data आपका delete होगा कुछ भी नहीं होगा बस आपको ध्यान सेखना है कि मैं कैसे आपको बताता हूं और वैसी आपको करना है इस तरह से आप दोस्तों वाट विजिट करें तुसे आज इस सब्सक्राइब करें ऐसी लेटेस टेकनोलजी की वीडियो सबसे पहला देखने के लिए इस चलिए शुरू करते हैं सब सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहां पर आपको अपना WhatsApp करना है ठीक है वाट्सअप उपन कर लीजिए और यहां पर चेट हिस्ट्री ठीक है एक तरीका तो यह हो गया कि आप यहां से किलियर ओल चेट कर सकते हैं यानि कि किलियर ओल चेट करेंगे डिलीट मीडिया चेट डिलीट start message, तो यहाँ से आप clear कर सकते हैं, ठीके, एक तरीका तो यह हो गया, आप दूसरा तरीका बताता हूं आपको, भीगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं, storage and data, ठीके, तो इस तरह का, यहाँ पर आपको option देखाए दिखाए, इस तरह देख सकते हैं, आप manage storage, ठीके, इस तरह आपको क्या करना है तो आपको जितने भी ग्रूप है उस पर आपको क्लिक करना है ठीक न और यहां से आपके जो भी फाल्टू के जो फोटो जें या वीडियो जें उन्हें आप सेलेक्ट करेंगे ठीके सेलेक्ट करने के बाद आप डिलीट करेंगे डिलीट एंड कोपी ठीक तो यहां से आप डिलीट कर देंगे तो इस तरह से आप सारे के सारे जो भी फालतू के चैट से उन्हें डिलीट कर दीजे और इस तरह से आप अपने वार्टसप की स्टोरेज प्रोब्लम को सोल्व कर पाएंगे दोस्तों तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिए और कमेंट में आपका सवाल हो तो जरू बताइए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद